आवाज़ विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है और विशेष में आज हमारे साथ है एक बड़े जाने माने वक्ता है, चेहरा आप देख रहे होंगे, लेकिन इस वक्त साहब का इंटरव्यू लेने का एक विशेष कारण है। एक वक्ता के रूप में, एक समीक्षक के रूप में और भारत की राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिस्थितियों का एक गंभीर विश्लेषक के रूप में हम अब तक धनंजय वंजारी साहब को जानते रहे, लेकिन अब धनंजय वंजारी साहब का एक नया परिचय हम सबके सामने आया है और वो परिचय है एक लेखक के रूप में। हाल ही में धनंजय वंजारी साहब का एक बेहतर पुस्तक बाजार में आया है। पुस्तक का शीर्षक है Inheritance, Hierarchy And Caste, the origin of political decay in India. देखिए, ये विषय अपने आप में इस बात की गंभीरता दर्शाता है कि हमने अपने देश का अध्ययन जब करना है तो उसकी दिशा क्या होनी चाहिए, और इसी दिशा पर धनंजय वंजारी साहब ने एक बड़ा अच्छा रिसर्च किया है और रिसर्च करके ये पुस्तक हम सबके लिए लाए हैं। वैसे धनंजय वंजारी साहब का एक छोटा सा परिचय आपको हम दे दें। धनंजय वंजारी साहब आईआरएस हैं, यानी कि भारतीय राजस्व सेवा में प्रशासनिक अधिकारी है और एक जाने माने वक्ता तो है ही, लेकिन उनकी स्टडी जो है वो अलग-अलग जगह में हुई है। एक तो आईआईटी दिल्ली से उन्होंने पढ़ाई की है, दूसरा आरटीएम नागपुर यूनिवर्सिटी से भी उन्होंने स्टडी की है और हाल ही में उनकी जो स्टडी है जो कि एक बड़ी महत्वपूर्ण स्टडी रही, वो Harris school of public policy जो शिकागो यूनिवर्सिटी का है, इस स्कूल से भी साहब ने एक विशेष अध्ययन किया है। और हम ये समझते हैं कि शायद इस अध्ययन का एक मिला-जुला नतीजा और उनके आज तक के कामों का जो कुछ रिफ्लेक्शन आता है वो इस पुस्तक में आता है। तो आज इस पुस्तक पर ही हम धनंजय वंजारी साहब से बात करेंगे। धनंजय वंजारी साहब, कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
हम बात यहीं से शुरू करना चाहेंगे कि पुस्तक तो अपने एक एक पन्ने में 300 से ज़्यादा पन्नों की पुस्तक है, लेकिन एक एक पन्ने में इस बात को एड्रेस करती है कि हमने अपने परिवेश का अध्ययन कैसे करना चाहिए।
जी। जी।
सवाल हमारा ये है कि आपको क्यों लगा कि इसी विषय पर रिसर्च होना चाहिए और इसी विषय पर पुस्तक भी आना चाहिए, क्यों लगा आपको ऐसे?
अच्छा, ये प्रश्न है डॉक्टर फुले साहब। इसमें ये है कि आ, ऐसा नहीं है कि इंडिया की जो डेविएशंस जो है इंस्टीट्यूशंस में जो डेविएशंस आते हैं, उनमें जो विसंगति आती है, जो अपेक्षा की जाती है उन इंस्टीट्यूशन से, वो अपेक्षाओं पे वो पूर्ण होती हुई दिखाई नहीं देती।
जी।
तो इसके ऊपर ऐसा नहीं है कि लोगों ने काम नहीं किया है, बड़ा-बड़े विद्वानों ने इसके ऊपर लिखे हैं।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन मेरा मत ये था कि जो भी मैंने पुस्तकें पढ़ी अपने छोटे से अध्ययन में, उसमें मुझे ऐसा लगा कि कुछ ऐसे बिंदु हैं जिनके ऊपर फोकस करना बहुत जरूरी है।
जी।
उसके बिना ये जो डेविएशंस इन डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस है उसका एक्सप्लेनेशन पूरा नहीं होगा, वो कंप्लीट नहीं होता हुआ दिखाई देगा।
जी।
तो इसीलिए इस पुस्तक के माध्यम से उन चीजों के ऊपर फोकस करने की मैंने कोशिश की जो जनरली जो मेन स्ट्रीम जो डिस्कोर्स रहा है उसमें वो दिखाई नहीं देता, और यही उद्देश्य के साथ में मैंने ये पुस्तक लिखने की कोशिश
आ, कि हम, हम इस, इससे जोड़कर ये भी आपसे जानना चाह रहे हैं कि क्या आपकी हाई स्कूल में जो स्टडी हुई, क्या उस स्टडी का ही इस, ये हिस्सा है?
जी। हाँ, यस, उसका बहुत बड़ा योगदान रहा है। वहाँ जो एक्सपर्ट्स और प्रोफेसर रहे हैं उनके इंटरेक्शन से मुझे बहुत लाभ हुआ, इसमें कोई दो मत नहीं है।
हम्म।
और जिस तरीके से एक अ, समाज को, पॉलिटिकल सिस्टम को और उससे उसके ताने बाने को देखने का जो नजरिया है, उसमें बेहद वो जो मैंने स्टडी किया है उसका जरूर लाभ हुआ है इसमें।
अ, एक, अ, एक तो ये पुस्तक को ब-, बहुत, अ, विस्तारित रूप देती है इसकी प्रस्तावना, अ, जिसको हमने देखा कि ये ब-, क्रिस्टोफ जफरलॉट ने, अ, ये इसको प्रस्तावना दी है और जो कि जाने माने फ्रेंच, अ, अ, पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं।
जी, जी। जी, जी। यस। जी, जी।
और एक विशेष बात रही है, मतलब, अ, अ, जफरलॉट इसमें जिस बात को ब-, बहुत बार-बार प्रेशराइज करते हैं, तो वो, अ, अ, जो, अ, रूलिंग स्ट्रेटेजी है, उस रूलिंग स्ट्रेटेजी को आपने भी अपनी पुस्तक में डिस्कस किया है और, अ, ब-, जफरलॉट भी उसको डिस्कस करते हैं।
जी, जी। जी, जी, जी।
तो इस रूलिंग पॉलिसी को अगर हम देखना चाहते हैं तो कैसे देखा जाए कि ये सोशल इंस्टीट्यूशन के, अ, रूप में ये, ये स्ट्रेटेजी कैसे उभर कर सामने आती है?
जी, यस। जी। अगर आप अध्ययन कई एक्सपर्ट्स का देखोगे, बाबा साहब के पहले भी कई लोगों ने इसके ऊपर लिखा है, बाबा साहब के बाद में भी लिखा है।
जी।
लेकिन एक जो अति महत्वपूर्ण जो चीज है वो ये है कि कई बार यह टेंडेंसी होती है कि पॉलिटिकल सेक्टर अलग काम करता है, सोशल सेक्टर अलग काम करता है।
हम्म। ऐसा, ऐसा लोग देखते हैं।
यहाँ मतलब बहुत आयत में कई बार आप डायरेक्टली हो सकता है ऐसा कोई कहे नहीं, लेकिन जब हम पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे कि इंडिपेंडेंटली पॉलिटिकल सेक्टर काम कर रहा है, सोशल सेक्टर काम करना है, कर, कर रहा है, सोसाइटल प्रोसेस, ऐसा नहीं है।
जी। हम्म।
बेसिकली क्या है कि जो पॉलिटिकल सेक्टर में काम करने वाले या पॉलिटिकल जो प्लेयर्स होते हैं, जो पॉलिटिकल प्रोसेसेस चलाते हैं, वो उनका यह टेंडेंसी हो, हो जाता है कि सोशल सेक्टर या सोसाइटल प्रोसेस को इस तरीके से बना दिया जाए कि उनका जो परपेचुएशन है, उनका जो डोमिनेंस है पॉलिटिकल सिस्टम में, वो बरकरार रहे।
जी।
तो ये जो सोसाइटल जो प्रोसेसेस चलती है वो इस तरीके से करने की कोशिश करते हैं जिन, जिनसे कि उनका जो डोमिनेंस है वो अंडरमाइन ना हो।
अच्छा।
अब होता यह है,
तो क्या वर्तमान समय में भी यही प्रैक्टिसिंग होती है?
ये ऐसा नहीं है कि आज हो रहा है करके, ये आगे में भी हो सकता है।
हम्म हम्म।
पहले तो हो रहा है, आज भी होता हुआ दिखाई देगा, आगे में भी होता हुआ दिखाई देगा। ऐसा नहीं है कि ये एक विशेष समय में ही हो रहा है करके।
मतलब जी।
इसमें ये होता है कि सोशियो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस जो आती है ट्रेडिशनल से, हिस्ट्री से, और उसके कारण क्या होता है कि एक नया पॉलिटिकल सिस्टम जब बनने लगता है तो उस नए पॉलिटिकल सिस्टम का जो नेचर होता है वो पहले के नेचर से अलग होता है। जैसे कि अभी हम डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम में ये कर रहे हैं, तो जो ट्रेडिशनल तरीके से जो गवर्निंग क्लास रही है उनकी ये ये कोशिश होती है कई बार कि इस सोसाइटल प्रोसेसेस को बरकरार रखा जाए, इन इंस्टीट्यूशंस को बरकरार रखा जाए, because they support उनकी जो पॉलिटिकल डोमिनेंस है या उनकी जो धमक है पॉलिटिकल सिस्टम में उसको बरकरार रखती है, वो सपोर्ट करती है।
अच्छा। <laughs> इसे इसे उदाहरण के तौर पर समझा जाए तो कैसे?
आ, आप यूँ कह सकते हो कि जैसे कि आप यूँ देखोगे कि आ, हमारा जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसमें या स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि जो हायरार्किकल सोशल ऑर्डर रहा है या पैरोकियल या पारंपरिक तरीके से जो अलोकतांत्रिक जो संस्थाएँ रही है, वो चाहे कास्ट के नाम पे हो, रिलीजन के नाम पे हो, कल्चर के नाम पे हो, इथनिसिटी के नाम पे हो, तो इनको हमारा डेमोक्रेटिक स्टेट के ऊपर यह रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि इसका सोसाइटल ट्रांसफॉर्मेशन हो, सामाजिक परिवर्तन हो।
जो जी। हम्म हम्म।
तो अब होता यह है कि जो गवर्निंग क्लास रही है तो वहाँ तो उनका सोर्स करती है ना, वहाँ से पावर, वहाँ से सपोर्ट। तो अगर ऐसी स्थिति में उनको ऐसा लगता है कि यहाँ से हमको सपोर्ट मिल रहा है और उसको नेस्तनाबूद कर दिया जाए तो वो अंडरमाइंड हो जाएगा, उनका डोमिनेंस अंडरमाइंड हो जाएगा, तो उस प्रोसेस को स्लो करने पर तुले हुए रहते हैं। जबकि डेमोक्रेटिक स्टेट और कॉन्स्टिट्यूशन की ये कोशिश होती है कि वो इस प्रकार की संस्थाओं को अंडरमाइन करे और कॉन्स्टिट्यूशन में जो वैल्यूज दी गई है उसको वह सामने बढ़ाए, आगे बढ़ाए।
जी जी। आप इस पुस्तक में एक चर्चा ये भी करते हैं कि ये जो अलाइट क्लास है ये शॉर्ट सर्किट है।
हम्म। हाँ।
<laughs> तो तो आप आ, आ, आप आप इसको कैसा इमेजिन करते हैं?
यस, वेरी बहुत ही अच्छा ये यह है, बहुत ही वो चैप्टर मुझे लगता है कि अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि मैंने उसको कुछ जो वाइब्रेंट डेमोक्रेटिक जो सोसाइटीज जिनको कहा जाता है उसकी और भारत की तुलना करने की वहाँ कोशिश की है मैंने।
जी। जी।
उसमें ये कहा है कि हमेशा आप देखोगे तो जो डेमोक्रेटिक सिस्टम इवॉल्व हुई है वो सोसाइटी से इवॉल्व हुई है, सोसाइटल स्ट्रगल से हुई है, उसी का रिफ्लेक्शन है।
जी। बिल्कुल। वो तो वो तो उस, उस उसी का रिफ्लेक्शन रहेगा।
और लेकिन हमारे देश में जो हुआ है उसका एक अलग परिप्रेक्ष्य है, अलग एक डायमेंशन है। वो डायमेंशन क्या है? वो डायमेंशन ये है कि बहुतायत मुल्कों में जो वाइब्रेंट डेमोक्रेसीज के रूप में जिनको कहा जाता है उसमें आप ये देखोगे कि वह इलीट क्लास एक अलग रहा है, सोसाइटी एक तरफ आ गई है।
यानी जो गवर्निंग क्लास रहा है वो एक तरफ हो गया है, जैसे कि राजा या इलिट क्लास या जो भी रहा है जो वहां उस समय दमखम रखते थे, और पूरी सोसाइटी एक तरफ आ गई है।
जी जी।
तो इनमें संघर्ष हुआ।
हम्म हम्म।
इस संघर्ष का नतीजा ये हुआ कि उन इलिट क्लास को मानना पड़ा कि हमको एसिमिलेट इन लोगों को करना पड़ेगा और अपने आप को भी उनके लेवल तक जाना पड़ेगा। यानी ऐसा नहीं है कि हम हमेशा एलिट की एलिट के रूप में रहने की कोशिश करें।
जी जी।
उन्होंने इस सोसाइटी के संघर्ष को माना, सोसाइटी ने उनके जो डोमिनेंस, डोमिनेंस रहा है या उनका जो प्रभुत्व रहा है उसको अंडरमाइन किया, और उसका नतीजा है कि सोसाइटी ने ही अपने संघर्ष के माध्यम से एक डेमोक्रेटिक नॉर्म्स बनाए, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस बनाए, लोकतांत्रिक संस्थाएं वहां से ईजाद में आई।
जी।
अब इंडिया में यह हुआ कि जो हमेशा से ट्रेडिशनल तरीके से या जिसको बाबा साहब हेरिडिटरी गवर्निंग क्लास कहते हैं, उनके बीच में और सोसाइटी के बीच में ऐसा मतलब जो डायरेक्ट जो होना चाहिए संघर्ष, वो हमें को हमके हमारे इतिहास में, सॉरी हमारे इतिहास में वो दिखाई नहीं दिया। और उसी का नतीजा ये हुआ है कि आज भी देखोगे जो, जो ट्रेडिशनल तरीके से या हेरिडिटरी गवर्निंग क्लास है, सोशल उनका कंपोजिशन आप देखिए तो आपको वही दिखाई देंगे जो आज से 100 साल या 200 साल पहले जिनका डोमिनेंस रहा है,
जिस जिसे आप अपने शीर्षक में हायरार्की कह रहे हैं।
जिसको हम हायरार्की भी कह सकते हैं या Inheritance कहते हैं, वो पुस्तक का जो शीर्षक ही है।
वो तो वो तो उनके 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 विरासत तो है ही।
जी हाँ, लेकिन वो हायरार्किकल सिस्टम है ना, तो वो हायरार्किकल सिस्टम अगर मान के चलो सोसाइटल प्रोसेसेस में और सोशियो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन में दिखाई दिया था और दिखाई देता है, तो इन गवर्निंग क्लास की ये कोशिश होती है कि वो पॉलिटिकल सिस्टम में भी दिखे।
हाँ। हाँ हाँ।
अब पॉलिटिकल सिस्टम किस लिए बनाया जाता है? डिसीजन मेकिंग के लिए। तो अगर डिसीजन मेकिंग में उन्हीं हेरिडिटरी गवर्निंग क्लास का अगर डोमिनेंस है तो वो हायरार्की को बरकरार रखना को कोशिश करेंगे, क्योंकि वो हायरार्की उनको डोमिनेंस प्रदान करती है।
और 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 वो भी अपने आप में वाटर टाइट हो तो।
वाटर टाइट हो तो, और उसमें ग्रेडेड इनइक्वलिटी हो, कोई मोबिलिटी ना हो।
<laughs> तो तो फिर ये ये स्थिति वैसे ही बनी रहती है।
तो आज हम देखेंगे कि आज आपको कोई या यस प्लीज
अच्छा लेकिन लेकिन वंजारी साहब एक बात आपने एक एक शीर्षक के साथ बड़ा अच्छा शीर्षक लगा वो इसमें Inheritance Hierarchy And Caste में कि आप उसमें लिखते हैं society and state society in state and state in society.
जी। या yes Yes
तो इसको इसको आप कैसा समझाते हैं?
अगर इसको इस तरीके से देखें कि जैसे कि स्टेट इन सोसाइटी, तो इसका, इसके माध्यम से मैंने ये बताने की कोशिश किया है कि देखिए स्टेट या यूं कहो कि गवर्नमेंट या जो पॉलिटिकल महकमा है या जिसको आप सामान्य भाषा में पॉलिटिकल सेक्टर कह सकते हैं, वह जो है वो सोसाइटी से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकता।
जी। जी।
उसकी जो डायनेमिक्स है वो इंटरेक्टिव डायनेमिक्स होती है और आप पॉलिटिकल सेक्टर को कंप्लीटली एक्सक्लूसिवली अध्ययन नहीं कर सकते। सोसाइटी की जो प्रोसेसेस चलती रहती है वो इस स्टेट को प्रभावित करती है। स्टेट यानी गवर्नमेंट की जो प्रोसेसेस होती है, गवर्नमेंट के द्वारा जो अन्य प्रकार अलग-अलग प्रकार की पॉलिसीज बनाने की जो कोशिश होती है, अलग-अलग तरीके के जो डिसीजन लिए जाते हैं, उन डिसीजन में सोसाइटल प्रोसेस का महत्व होता है।
यहाँ जो चल रहा है।
यस, यही नहीं, ये सिर्फ भारत की बात नहीं है, ये दूसरे मुल्कों में भी होगा। आ, इसीलिए उसके माध्यम से मैंने ये बताने की कोशिश किया है कि you have to assess and you know see into the realities, ground realities in the society. आप ऐसा नहीं मान सकते कि स्टेट अलग है और उसके ऊपर सोसाइटल प्रोसेस का या सोशल इंस्टीट्यूशंस का कोई प्रभाव नहीं होगा करके। ये मैंने बताने की कोशिश किया है। तो इसको अध्ययन करना अति आवश्यक है। दूसरा आपने ये बोला, दूसरा आपने ये कहा कि सोसाइटी इन स्टेट, तो सोसाइटी इन स्टेट के माध्यम से मैंने ये बताने की कोशिश की है कि सोसाइटी को, सोसाइटी का ट्रांसफॉर्मेशन, एक कंस्ट्रक्टिव ट्रांसफॉर्मेशन होना जरूरी है।
जी।
वो किसके माध्यम से? स्टेट के माध्यम से, कॉन्स्टिट्यूशन के माध्यम से। कॉन्स्टिट्यूशन ने स्टेट के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि आप सोसाइटल ट्रांसफॉर्मेशन कीजिए, जो इनइक्वलिटी है।
और स्टेट उसको सोसाइटी में ले जाए।
यस, और इसका, इसका ये नतीजा ये होगा कि स्टेट के ऊपर जो, जैसे कि अब मिसाल के तौर पे छोटे रूप में अगर उसको समझे कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में direct, directive principles of state policy है, उसके माध्यम से कॉन्स्टिट्यूशन ने स्टेट यानी गवर्नमेंट के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली है कि आप इसके माध्यम से सोसाइटल ट्रांसफॉर्मेशन कीजिए।
जी।
जो ऊंच नीच है, जो भेदभाव है, जो हायरार्की है, उसको आप एड्रेस करने की कोशिश कीजिए और एक ऐसा सोसाइटी बनाने की कोशिश कीजिए जो एक पॉलिटिकल कम्युनिटी हो, कम्युनल कम्युनिटी न हो। तो इस, इन दो शीर्षकों के माध्यम से इस डायनेमिक्स को मैंने समझाने की कोशिश किया है।
जी। दो शब्द जिस पर आपने एक बहुत बड़ा चैप्टर आपके इस पुस्तक में लिखा है, एक तो कास्टिस्ट कैपिटलिज्म, जाति पूंजीवाद पर, और एक दूसरा आपने डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, इन दोनों को आपने चर्चा की है।
जी। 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 यस। जी, जी, जी। यस।
आ, इसको हमारे दर्शकों के लिए आप कैसे समझाएँगे? एक एक करके हम समझेंगे। पहले ये समझते हैं कि आ, जो कास्टिस्ट कैपिटलिज्म है आ, इसको कैसे समझा जाए।
यस। हम्म, हम्म। इसको देखिए, ऐसा नहीं है कि पूंजीवाद या जो कैपिटलिज्म हो इंडिया में ही अपना इत, इतना बड़ा जो कायनात है बना रहा है, ऐसा नहीं है, दूसरे मुल्कों में भी है।
जी जी।
लेकिन होता, होता यह है कि जब ये एक आइडियोलॉजी या यहाँ पर हम जिसकी बात कर रहे हैं कैपिटलिज्म की, जब ये अलग-अलग मुल्कों में जाता है तो उसमें क्या होता है कि वो अलग-अलग मुल्क की जो सामाजिक जो ताना-बाना होता है उसे प्रभावित हुए बिना वो नहीं रहता। इंडिया की स्थिति तो बहुत ही अलग है, यहाँ पे हायरार्की और सोशल ऑर्डर है, तो इसके कारण क्या हुआ है कि जो लोग पहले से ही डोमिनेंट अवस्था में थे या डोमिनेंट स्टेज में थे, इस कैपिटलिज्म को उन्होंने अपने रिफ्लेक्शन और अपने तरीके से चलाने की कोशिश किया और उसी को हमने नाम दिया है कास्टिस्ट कैपिटलिज्म।
कास्ट। जी।
तो हो रहा यहाँ यहाँ रहा है कि जैसी कैपिटलिज्म भारत की धरती पे कदम रखता है या कदम रखा, तो ऐसी स्थिति में यह हुआ कि सोशल हायरार्की में जो सबसे ऊपर थे उन्होंने उस कैपिटलिज्म का अपने तरीके से उपयोग किया और जो पूंजीवादी दिखेंगे और जो पहले से सोशल डोमिनेंट क्लास रहा है वो उसमें तारतम्यता दिखाई देगी, वो एक ही दिखाई देंगे।
तो उसमें डाइवर्सिटी नहीं है, इसीलिए हम उसको कास्टिस कैपिटलिज्म के नाम से हमने उसको एड्रेस किया है।
अच्छा। जी, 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 जी। हाँ, हाँ।
दूसरा आपने ये कहा कि डेमोक्रेटिक सोशलिज्म, तो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म की जो संकल्पना है वो हमारे देश में कोई नई नहीं है। बाबा साहब ने उसके ऊपर बहुत अध्ययन के बाद में ये कहा कि इसको हमको मैंडेट के रूप में स्वीकार करना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के अनुसार स्वीकार करना चाहिए। वो इसीलिए उन्होंने कहा कि अगर मान के चलो जो भी मेजोरिटी में गवर्नमेंट आती है, अगर उनकी व्हीम्स और फैंसीज के आधार पर निर्णय लेने लगे तो वो कैपिटलिज्म के अनुसार काम करने शुरू कर देंगे, तो फिर डेमोक्रेटिक सोशलिज्म का क्या होगा? और इसीलिए उन्होंने कहा कि इसको कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के रूप में ही स्वीकार कर लेना चाहिए। उस वक्त कहा।
जी।
आज जो स्थिति हमारे देश में आप, आप देखेंगे तो उसमें हमको कई ऐसी विषमताएं दिखाई देती है, और इसीलिए हमको डेमोक्रेटिक सोशलिज्म की जो प्रैक्टिकल और प्रैग्मेटिक उसका जो अप्रोच रहा है सोसाइटी में ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, इक्वलिटी लाने के लिए, इक्विटी लाने के लिए और रिसोर्सेज को इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, उसका आज महत्व उतना ही है जितना आज से सौ साल या पचास साल पहले था।
अ, एक एक बात आपने क्या इसको जोड़कर हम ये समझ सकते हैं कि जो जिस चैप्टर को आपने इसमें लिखा है representation the power of diversity इस इसको हम क्या इस वे में समझ सकते हैं इसे?
yes, yes, हाँ बेशक इसमें हमको अति महत्वपूर्ण ये आपने सवाल उठाया है। देखिए, तमाम अलग-अलग एक्सपर्ट्स ने दुनिया में अलग-अलग मुल्कों का अध्ययन करते हुए ये पाया है, दो चीजें अति महत्वपूर्ण। उसमें मैंने अगर आज उस चैप्टर में देखेंगे रिप्रेजेंटेशन वाले चैप्टर में, तो मैंने दो या तीन अलग-अलग एक्सपर्ट्स का रेफरेंस दिया और उसके बाद में मैंने अपना सबमिशन करने की कोशिश की है कि मेरा यह तर्क है। उसमें ये क्या कहा गया है, मोटा-मोटी हम यहाँ पर बात करते हैं कि एक होता है गवर्नमेंट, जिसको स्टेट कहा जाता है पॉलिटिकल साइंस की लैंग्वेज में, दूसरा होता है डायमेंशन सोसाइटी का।
जी, जी। हम्म, हम्म।
एक्सपर्ट्स का ये कहना है, उनके नाम वगैरह संदर्भ आपको वहां मिल जाएंगे। एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि सोसाइटी का वो वाइब्रेंट होना, सोसाइटी का मजबूत होना अति आवश्यक होता है ताकि वो गवर्नमेंट की मशीनरी के ऊपर कंट्रोल रख सके, नियंत्रण रख सके। उसी तरीके से स्टेट का भी स्ट्रांग होना जरूरी है। स्टेट का स्ट्रांग होने का मतलब यह है कि स्टेट की इंडिपेंडेंस, गवर्नमेंट की इंडिपेंडेंस, उसकी ऑटोनॉमी, उसका इम्पर्सनलाइज नेचर। इम्पर्सनलाइज नेचर का मतलब कि जैसे कि मैं गवर्नमेंट में हूं, स्टेट में हूं, तो कई बार यह होता है कि मैं स्टेट को अपने तरीके से चलाने की कोशिश करता हूं, अपने डिक्टेट्स के अनुसार, तो उसको पर्सनलाइजेशन कहते हैं। तो यहां पे ये बात करने की कोशिश की गई है कि स्टेट का भी स्ट्रांग होना जरूरी है, सोसाइटी का भी वाइब्रेंट होना जरूरी है, ताकि वो स्टेट का जो एसेस है बैलेंस बने।
ताकि बैलेंस बने।
मेरा उसमें कहना यह है कि देखो ठीक है, ये दोनों डायमेंशन होना जरूरी है।
हम्म, हम्म।
मेरा उसमें सबमिशन ये है कि ये तभी सार्थक अच्छे से होगा और वो मुल्क आगे बढ़ेगा और डेमोक्रेटिक होगा अच्छे से जब आप उसमें तीसरी डायमेंशन जोड़ोगे, ये है रिप्रेजेंटेशन की, डाइवर्सिटी की।
अच्छा। हम्म, हम्म।
अगर उसमें मान के चलो स्टेट तो स्ट्रांग हो रहा है, सोसाइटी भी आपको दिखती है कि स्ट्रांग होते हुए दिखाई दे रही है, क्योंकि आपको ऐसा लगेगा कि कुछ स्ट्रांग लोग हैं जिनका डोमिनेंस है, वो उसके कारण आपको लगेगा कि सोसाइटी भी स्ट्रांग हो रही है। लेकिन जब तक उसमें डाइवर्सिटी नहीं आएगी तो जो कॉन्स्टिट्यूशन और स्टेट के जो दायित्व है और उसके माध्यम से जो सोसाइटी में रिफ्लेक्शन दिखना चाहिए वो नहीं दिखेगा।
वो इसीलिए क्योंकि मान के चलो आप हुक्मरान हैं, आप मेरे लिए पॉलिसी बना रहे हो, लेकिन मैं जो बात बोलने की कोशिश कर रहा हूं आपसे कि इस इस तरीके से पॉलिसी बनानी चाहिए, लेकिन उसको मान ही नहीं रहे हो, तो फिर मेरे मेरी पॉलिसी बनाने मेरे लिए पॉलिसी बना रहे हो लेकिन मेरी मान ही नहीं रहे हो, तो किस तरीके से सोशल ट्रांसफॉर्मेशन होगा, किस तरीके से समाज में बदलाव होगा?
और और इस, इसलिए इसको रिप्रेजेंटेशन को हमने पावर पावर ऑफ डाइवर्सिटी कहा था।
इसीलिए थर्ड, यस, इसीलिए मैंने उसमें कहा है कि उसको थ्री डायमेंशनल बनाना जरूरी है।
जी। यदि यदि हम लोग हमारे यहाँ जो डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसिंग है, इस इस प्रैक्टिसिंग को अगर अपने इस पूरे अध्ययन के परिधि में अगर देखा जाए तो आप कैसा कहते हैं?
जी। यस, मुझे ये कहना है कि देखिए, जब हम लोकतांत्रिक व्यवस्था को डिफाइन करते हैं, लोकतांत्रिक व्यवस्था की और लोकतंत्र की परिभाषा देते हैं, तो उस परिभाषा को हमको संदर्भ के सहित लेना चाहिए।
जी।
ऐसा नहीं है कि एक आपने परिभाषा बना दिया और हर मुल्क के लिए वो अप्लाई होगी, ऐसा नहीं हो सकता। अगर हम ऐसा चाहते हैं तो उसी के कारण विसंगति आती है। हम समझने लगते हैं कि मैंने जो परिभाषा दे दिया वो हर जगह लागू हो गई, ऐसा नहीं है। हमको थोड़ा सा संजीदगी के साथ में इसके ऊपर एक रियलिस्टिक तरीके से सोचने की जरूरत है। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ छोटा सा।
जी, जी, जी।
हमने हमने कई बार ये मान के चल लिया कि इलेक्शंस इलेक्शंस रेगुलर हो रहे हैं, वही लोकतंत्र है, वही लोकतंत्र है। हमारे डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन जहां वहां जिस तरीके से बिल्कुल अच्छे से दिख रहे हैं, बने हुए हैं, उसी को हमने लोकतंत्र मान लिया। तीसरी चीज हमने ये देखा कि लोगों को कुछ कंसेशंस दे दो, कुछ लोगों को आ, कुछ लोगों को कल्याणकारी योजनाएं बना दो, कुछ कंसेशन दे दो, कुछ उनके लिए छोटी जो भी योजना है वो बना दो, वही लोकतंत्र है, ये समझ लीजिए। ऐसा नहीं है, ये लोकतंत्र नहीं है। कंप्लीटली भारत के लिए यह लोकतंत्र नहीं है। इसके अलावा हमको दूसरी और महत्वपूर्ण जो चीज है जिसके ऊपर हमको, हम सबको ऐसा सोसाइटी मिलके सोचना चाहिए, वो ये है कि हमको सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये देखना चाहिए कि रिप्रेजेंटेशन, सोसाइटी के सभी वर्गों का रिप्रेजेंटेशन है या नहीं। दूसरी चीज फ्रेटर्निटी, जिसकी, जिसका जिक्र बाबा साहब ने बहुत पहले किया, प्रतिनिधित्व हो, मित्रत्व हो, और हमको एक अलग समाज बनाना है, एक वाइब्रेंट सोसाइटी बनानी है, तो हमको लोगों के रिप्रेजेंटेशन को तवज्जो देनी पड़ेगी।
मतलब जिसमें सबका प्रतिनिधित्व हो और लोगों में मित्रत्व हो,
उसका मैकेनिज्म अलग अलग हो सकता है।
और ये और ये और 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 ये ये लोकतंत्र का मूल है।
ये लोकतंत्र का अभिन्न हिस्सा होना ही चाहिए।
अब अ, मुझे लगता है कि शायद पुस्तक का मर्म भी यहीं पर है, अ, क्योंकि इसीलिए आपने ये जो लाइन लिखी है कि the origin of political decay in India, तो ये ये जो ये जो लाइन है पॉलिटिकल डिके, मतलब राजनीतिक पतन जो है, तो इसका इसका मूल क्या मानते हैं आप?
यस, यस, ji ji ji, yes, यस, जी, या, जी जी। मूल ये है कि देखिए, इसका ये जो शब्दावली है ओरिजिनली फ्रांसिस फुकुयामा साहब जो है, जिन्होंने बहुत बड़े बड़े ग्रंथ लिखे हैं, उन उन्हीं के बुक से मैंने ये लिया हुआ है ओरिजिनली, और उसको मैंने भारत के संदर्भ में देखने की कोशिश की है। उन्होंने दो अति महत्वपूर्ण चीजें बताई पॉलिटिकल डीके के लिए। देखो, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस आखिर बनती किस लिए, उनका पर्पस होता है।
उसका पर्पज इसलिए नहीं होता है कि मैं हुकूमत में हूं तो हूं, इसका उपयोग करते हुए हमेशा हुकूमत में रहूं, इसका पर, ये पर्पज नहीं है पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का। पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस का पर्पज ये होता है कि उस संविधान के माध्यम से जो गोल्स दिए जाते हैं उनको धरातल पे उतारना। यहाँ पे जो मैंने बात कहने की कोशिश की है क्यों पॉलिटिकल डीके आता है, उसके दो कारण बताए हैं जिसका जिक्र मैंने पुस्तक में किया है संदर्भ के सहित। उसमें यह कहा है उन्होंने, फ्रांसिस फुकुयामा साहब ने, नंबर एक कि क्या होता है कि पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस को आप क्या काम करते हो उसके साथ में इमोशंस जोड़ने की कोशिश करते हैं। इमोशंस जोड़ने का मतलब ये हुआ कि जैसे कि मान के चलो, इसको इस तरीके से समझो, मैं गवर्नमेंट सर्विस में हूँ, गवर्नमेंट सर्विस में रहते हुए मैं क्या काम करता हूँ, वहां छोटी सी अपनी कायनात बनाने की कोशिश करता हूँ, जैसे कि मेरे बिलीफ्स, तो मैं अपने सबऑर्डिनेट को कहूंगा कि मैं जो मानता हूँ वही तू मान। फिर मेरे जो मैं घर में जो पूजा पाठ करता हूँ तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि वहां पर भी वो पूरा पूजा पाठ लाता हूँ। तो ये हो गया है उसको इमोशंस के साथ में जोड़ना, नंबर एक। तो इसके कारण एक कारण हो गया। दूसरा कारण ये होता है कि अगर मान के चलो मुझे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस में पद मिल गया, एडमिनिस्ट्रेशन में पद मिल गया, तो मैं क्या काम करता हूं कि उसको अपनी फीम्स एंड फ्रेंसिस के अनुसार चलाने की कोशिश करता हूं, उसको पर्सनलाइज करने की कोशिश करता हूं। तो उसके कारण उसके जो गोल्स होते हैं वो अंडरमाइन होते हैं और उसी का नतीजा होता है कि जो पर्पज पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस ने निभाना चाहिए, जो रोल निभाना चाहिए, वो हमको निभाते हुए दिखाई नहीं देता।
क्या आपने ये जो क्रिएशन है, जिस क्रिएशन को हमने तो ब, बड़े शॉर्ट में इस पर बात की है, आ, लेकिन हम ये समझना चाह रहे हैं कि ये जो आपका क्रिएशन है, इस क्रिएशन से आप कितने सेटिस्फाई हैं?
जी जी। जी, स्वाभाविक रूप से कोई भी जो पुस्तक लिखने वाला कोई भी व्यक्ति होगा, कितना भी एक्सपर्ट होगा, तो ये तो बिल्कुल लाजमी है कि वो कोई सेटिस्फेक्शन कभी उसको लगेगा नहीं।
जी।
उसको हमेशा लगेगा कि इसमें ये भी चीज होनी चाहिए थी, ये भी चीज होनी चाहिए थी। और दूसरा उसका पहलू ये है कि कोई भी जो पुस्तक है वो कोई पत्थर की लकीर नहीं है कि वो आ, सभी उसमें शामिल है। इस पुस्तक में भी कभी कई खामियां होगी, कई कमेंट्स करने की चीजें होगी, और यही तो है नॉलेज सर्जन का मतलब, यही तो एक मूल है कि आगे में भी वो गतिविधि चलती रहे, जो रिस्पेक्ट ऑफ डिफरेंसेस जो है उसको तवज्जो दी जाए और जो चीजें बताई जाती है उसके ऊपर और अध्ययन किया जाए, उसके ऊपर और गहन चिंतन किया जाए।
जी।
समाज में परिवर्तन इसी के माध्यम से होता है।
एक दूसरी बात इसी से जुड़ी हुई हम जानना चाहेंगे कि शिकागो यूनिवर्सिटी का ये जो हैरिस स्कूल का आपका जो अध्ययन काल रहा, आ, इस अध्ययन काल से इस पुस्तक को क्या मिला?
जी जी। आ, बहुत कुछ मिला इसको।
आ, अगर अगर इसे इसे हम शब्दों में जानना चाहें तो।
स्वाभाविक हाँ, शब्दों में इस तरीके से हम जान सकते हैं कि क्योंकि उसकी जो शुरुआत है उस आइडिया की, वो वहीं से हुआ है।
जी।
जब मैं अध्ययन मतलब करते रहा वहां पर, जो पढ़ाई करते रहा, और ऐसा नहीं है कि मैंने बहुत बड़ा मतलब ये किया है करके इतने सारे लोग अध्ययन के लिए जाते हैं, लेकिन मेरा एक छोटा सा प्रयास रहा है कि जो मेरे आइडियाज है उसको मैं एक पुस्तक के रूप में देखूं या लोगों को बताऊं कि देखो ये इस तरीके से मेरे आइडियाज है जिनके ऊपर आप कुछ कमेंट कर सकते हैं।
जी।
और उसकी शुरुआत भी वही से हुई थी।
जी।
और जो आइडियाज या जो मैंने अध्ययन वहां किया, और स्वाभाविक है कि हमारे प्रेरणा स्रोत डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर रहे, इतना बड़ा उनका विमर्श रहा है, इतना बड़ा उनका अध्ययन रहा है, तो हमको उनसे उ, उनकी जो कुछ मैंने संदर्भ और उनके जो प्रबंध है, जैसे कि कास्ट के ऊपर उन्होंने जो कोलंबिया वगैरह में लिखा, उसको मैंने पढ़ा, उसको मैंने देखने की कोशिश की कि किस तरीके से उन्होंने पूरी जान डाल के उसमें लिखा है उसको, तो वो भी एक प्रेरणा का स्रोत रहा है वहां जब मैं अध्ययन कर रहा था। मुझे।
अच्छा, अ, अगर हम इसको एक ठीक तरीके से समझने की कोशिश करें तो मैं बड़ी देर से ये भी सोचता रहा, जब पुस्तक पढ़ रहा पढ़ रहा था तब भी ये सोचता रहा कि एक राजस्व सेवा में, भारतीय राजस्व सेवा में एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में कार्यरत व्यक्ति इतना गहन चिंतन के साथ इस गहन चिंतन को इतना वक्त कैसे दे पा रहा है?
जी। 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 <laughs> हाँ। <laughs> स्वाभाविक।
क्या इसके इसके पीछे क्या कारण रहा?
हाँ, मुझे लगता है कि हर इंसान को हर दिन का कुछ न कुछ पर्पज़ रखना चाहिए, हर दिन का, तभी जाके वो बड़ा पर्पज़ कुछ हमारा धीरे-धीरे बनता है।
जी।
मेरा ये कहना है कि आपका जो टाइम है, आपकी जो ज़िंदगी है, उसका कुछ न कुछ मकसद होना चाहिए और वो मकसद जब बनता है तो हर दिन का भी मकसद होना चाहिए। और इसीलिए मैंने फिर ये सोचा कि मैं ठीक है सिविल सर्विसेज में तो हूँ मैं और उसके माध्यम से मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से करने की कोशिश ज़रूर करूंगा, लेकिन इसके अलावा भी क्या कुछ ऐसी चीज़ है जिसमें मैं अपना रोल अदा कर सकता हूँ, और अगर मैं सही में कर सकता हूँ तो उसके लिए प्रयत्न क्यों ना किया जाए। नियमों में रह के या जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसका पूरा करने के बावजूद भी अगर आपकी कुछ सामाजिक जिम्मेदारी आप पूरा कर सकते हो तो वो करना चाहिए और वही आपका फर्ज है।
अब अब जी।
और आप जब ये रिस्पॉन्सिबिलिटी के पद पे जाते हो तो समाज आपको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी की अपेक्षा करता है आपसे, तो अगर छोटा सा आपने उसके उसके ऊपर अगर कार्य किया तो वो बहुत अच्छा आपको भी लगेगा।
और ये और, और, और एक प्रेरक के रूप में भी देखता है।
हाँ, अब वो तो आप सब लोगों को और वो समाज को समाज को सोचना है, वो मैं
जी जी जी। आ, एक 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 और बात जो हम आपसे ये समझना चाह रहे हैं कि इस पुस्तक में जो जितना हमने पढ़ा इसे, तो हम ये समझ पाए कि इसमें सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल इश्यूज जो है इस पर बड़ा कंसंट्रेशन है।
जी। जी जी। जी।
आपको क्यों लगता है कि इन विषयों पर डिस्कशन होना चाहिए, पब्लिक डिस्कशन होना चाहिए? क्योंकि इसमें ये बात आती है कि आप इस बात के लिए लोगों से कहते हैं कि भाई इस पर डिस्कशन आए, लोग इस लोग इन चीज़ों को समझे, इसको जाने, इस पर इस पर कंसंट्रेट हुए, तो ये आपको क्यों लगता है?
जी जी जी। जी जी। यस यस यस। देखे, समझे, जाने, डिस्कस करें। वो इसीलिए मुझे लगता है फुले साहब कि हर सोसाइटी को कुछ मूलभूत क्वेश्चंस एड्रेस करने पड़ते हैं, कोई भी मुल्क हो उसको आगे बढ़ना है तो, और वो मूलभूत जो क्वेश्चंस है वो डिस्कशन और विचार विमर्श से ही आ सकते हैं। अगर मान के चलो कोई मूल समस्याएं चल रही है सोसाइटी में, हम दैनंदिन जीवन में कुछ समस्याएं देख रहे हैं, उसके अनु, उसके अनुसार पूरी वो सोसाइटल कायनात चल रही है और उसके ऊपर कोई डिस्कशन नहीं हो रहा है, उसके ऊपर विमर्श नहीं हो रहा है, हमारी यूनिवर्सिटीज में उसके ऊपर विमर्श नहीं हो रहा है, तो फिर हमारे यूनिवर्सिटीज का रोल क्या है आखिर, ये मैं पूछना चाहता हूँ। हमारी यूनिवर्सिटीज का और हमारे एकेडमिया का, हमारे विमर्श का एक मकसद भी तो होना चाहिए ना।
मान के चलो मैंने बड़ा प्रबंध लिख दिया होगा, सही है, लेकिन अगर उसका कोई उपयोग ही नहीं हो रहा है समा, सामाजिक परिवर्तन के लिए, समाज को आगे बढ़ाने के लिए, उस उस प्रबंध का उपयोगिता क्या हो जाएगी?
जी बिल्कुल।
उसको एक गाइडिंग और ड्राइविंग फोर्स के रूप में भी काम करना चाहिए, इसलिए विमर्श होना ज़रूरी है।
जीवंतता जो होती है वो किसी भी सोसाइटी का मर्म होता है, वो उसकी जान होती है। तो ये जो जीवंतता है, इस जीवंतता को बरकरार रखने के लिए इस पुस्तक का निर्माण है। और हम आपको ये भी बता दें कि Inheritance Hierarchy And Caste ये पुस्तक अपने आप में एक ऐसा शोध प्रबंध है जो अभी शोध प्रबंध के रूप में प्रस्तुत तो नहीं हुआ, लेकिन वो एक ऐसा शोध प्रबंध है जो उन छात्रों के लिए, उन अध्ययनकर्ताओं के लिए जो पर्टिकुलर इंडियन सोसाइटी से जुड़े या फिर पूरी दुनिया की समाज व्यवस्था से जुड़े उन मुद्दों को जो सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल मुद्दों से जुड़ते हैं, इस पर अगर कोई संशोधन करते हैं तो उनके लिए एक सोर्स मटेरियल के रूप में भी ये पुस्तक उस दिशा में भी बड़ा महत्वपूर्ण है। हम आपको एक बार और याद दिला देते हैं कि Inheritance Hierarchy And Caste इसका जो प्रस्तावना है ये दुनिया के प्रसिद्ध जाने माने पॉलिटिकल साइंटिस्ट क्रिस्टोफ जफरलॉट ने इसको प्रस्तावना दी है और धनन्जय सोइन्दाजी वंजारी साहब ने इस पुस्तक को लिखा है। धनंजय साहब से ये बातचीत चल रही थी। सर, आप हमारे साथ आए, हमसे ये बातचीत की, इस पूरी बातचीत के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और इस पुस्तक के निर्माण के लिए, इसके सृजन के लिए आपका पुनः एक बार अभिनंदन।
धन्यवाद, मैं अनुग्रहित हूँ।
आप बने रहिएगा AWAAZ INDIA के साथ, प्रोग्राम आगे भी जारी है।